हेलो फ्रेंड राधी राधी जैश्री कृष्णा वेलकम बैक मैं यूट्यूब चैनल नंदिक शोर क्रियेटिविटी एंड देखे याज हमने यह बहुत प्यारी सी ड्रेस बनाई है यह बनाई है हमने यूगल जोड़ी के लिए बट इसको आप लड़ गपाल के लिए भी ब स्क्राइशन के लिए यह देखेane मेरे पास यह मोटी है तो अगर आपके पास इस तरह से मोटी हो तो आप वह लगा सकते हो चोटे हैं तो आप यहां पे एड़ लागा लेजिए और अगर आपके पास कोई बड़विटन है तो तो आप सेंटर में एक ही लगा只ए अंगर इ जाएगी बहुत इजली यह एक और दो नमबर लडुगपाल को आ जाएगी और अगर आप यूगल जोड़ी के लिए बना रहे हो तो यह हमारी चार इंच यूगल जोड़ी के लिए ड्रेस है देखो मैं मेजर करके दिखा सकते हूं यह देखे यह मेरे पास इंची टेप है औ यह देखो यहां पर 4 इंच में थोड़ा सा मतलब एक पाइंट कम है हमारा 4 इंच में ठीक है ना इतनी यह हमारी है और 4 इंच यूगल जोड़ी के लिए ही है यह तो देखो मैंने डोरी भी डाल रखी है आप अगर इधर से फ्रेंट रखना चाहो तो इधर से भी रख सकते पटका जरूर बनाएं बहुत प्यारा लगेगा तो मैंने फिलाल पटका नहीं बनाया है मैंने इस वीडियो में यही बताया है इस ड्रेस को बनाना बताया है जो कि बहुत इजी है तो चलिए करते हैं इसको स्टार्ट और स्टार्ट करने से पहले वीडियो अगर आपको प आपको मिलता रहे और यह हमने क्रिस्मस स्पेशल बनाई है क्रिंश पर हम अपने पैनाएंगे योगल जोड़े को चलिए करते हैं स्टार्ट तो देखिए टू प्लाई की यहां वुली है मैंने रेड कलर में और यह 12 नंबर का क्रोशिय हुक लिया हुआ है तो सबसे पहले हम कि यहां पर चैन बनाएंगे उसके लिए एक नोट लगाएंगे इस तरह से और नोट डाल कर देखो नोट ना भी लगाओ तो आप ऐसे लपेट कर ऐसे एक वार ओर लपेट और फिर यह तो यह अपने आप नोट लग जाती है ठीक है ना तो अब काउंट करेंगे वान टू त्री चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा बारा हो गई अब वान टू थ्री यानि कि टोटल फिफ्टीन हो गई और जो ये हमने बारा जो है ये अंगुठे में दबा रखी है ट्वेल्थ वाली इसमें हमें इस तरह से क्रोश्य हुक को डालना है ये देखिए इस तरह से क्रोश्य हुक को डालेंगे और यहाँ पे एक क्रोश्य बना लेंगे डबल क्रोश्यों तो ये देखो मैंने एक ये बनाई और एक ये बनाई दो डबल क्रोश्य हो गए बाकी हमारे पास बच्छे 11 तो यहाँ पर मैं 11 के 11 में दो दो डबल क्रोश्य बना लूँगी यहाँ देखो इसमें एक बार बनाया और एक और बार बनाया तो यह मैंने दो डबल क्रोश्य बना लिए और यहाँ पर एक डबल क्रोश्य बनाया एक बार और बनाया यह हो गए दो फिर यहां पर एक बनाया और नेक्स्ट में भी एक बार और बनाया तो इस तरह से यह दो हो गए अब मुझे सभी में दो दो बार डबल क्रोश्य बनाना है तो चलिए बना लेते हूं तो देखे friends मैंने first round complete कर दिया है और मैंने सभी में यहाँ पर दो दो बार double crochet बनाई है एक chain में दो double crochet मैंने बनाई है तो यह मेरे पास total इस time 24 double crochet है अब हमें क्या करना है यहाँ पर हमें यह देखो मैंने एक और दो दो मैंने chain बनाई और work or time करेंगे यहाँ पर एक बार मैं फिर से chain बनाउंगी क्रोश्या बनाउंगी और यह मैं single crochet बनाऊंगी यहाँ is sorry half double crochet बनाऊंगी यानि कि हमने तीनों को एक ही साथ में निकाल देना है तो यह हमारा half double crochet हो जाएगा अब मैं यहाँ पर एक बार next में बनाऊंगी तो नेक्स्ट में ये मैंने किया देखो मैंने इस पे लपेटा और एक ये निकाल के लिया तो मेरे पास तीन है तीनों से मैं एक ही बार एक कर दूँगी तीन को एक ही साथ में एक कर दूँगी फिर नेक्स्ट में ऐसे ही तीन को एक ही बार में एक कर बना दूँगी तो ये हम single crochet बोलते हैं इनको यहाँ पे भी यह देखो तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले दो chain ली थी फिर उसके साथ मैंने एक बनाया half double crochet उसके बाद मैंने एक दो और तीन, तीन मैंने बना दिये है, अब यहाँ पे मैं दो बार बनाऊंगी एक ही chain में यही chain में दो बार half double crochet बनाऊंगी उससे next में एक बार बनाऊंगी तो यह देखे, यह मैंने एक बार बनाया अब उससे next में फिर से मैं एक बार बनाऊंगी और एक बार और तीसरी chain में भी एक बार बनाऊंगी, यानि कि तीन chain में एक एक बनाऊंगी देखो फोर्थ चैन में मैं दो बार बना रही हूँ यह देखो तो यहाँ पे देखो सबसे पहले मैंने दो चैन ली उसी के साथ एक बार और बनाया फिर मैंने एक बनाया फिर उसके बाद एक और बनाया यह फिर उसके बाद यह एक और बनाया और फिर नेक्स्ट चैन में यह यहां पे मैंने दो बम थुदिए एक है य है तो इसतरह से 3 आविए आच से चाहित भीन आब हम और त्यूट्ट के बिमने नहां भीन टोर्भाल के जो है 30 double क्रोशिया है क्योंकि देखो इधर मैंने लाश्ट में इंक्रेज नहीं किया और इधर लाश्ट स्टार्टिंग में तो हम हमेशा ही एक चैन बनाने के बाद तिन चैन बनाने के बाद उसके बाद करते हैं क्रोशिया तो वो काउंट नहीं होगा तो इस तरह से हमारे यहां पर 6 इंक्रेज हुए है तो टोटल हमारे 30 हो गए अब हमें क्या करना है अब इसमें हमें आर्म होल छोड़ने हैं तो देखो तीन मैंने चैन बना ली अब हम आर्म होल छोड़ेंगे क्योंकि जादा बड़े नहीं होते हमारे क्रिष्णा जी चार नंबर के लिए हम बना रहे हैं मतलब कि चार इंच के काना जी के लिए यूगल जोड़ी की है यह ड्रेस तो देखे तीन मैंने यहां पर चैन ली वर्क को टाइन करेंगे और कैसे हमें करना है यह देखो तो हम इसको थैटी को थरी पार्टस में डिवाइड करें तो हमारे पास टन आते हैं तो यह लीए को फाइफ मैं यहां पर रख लूँगी फाइफ इधार रख लूँगे टैन हो जाएंगे फाइफ और फाइफ आर्म-होल के हो जाएंगे और टैन हमारे पीछह के हो जाएंगे है ना तो पीछे में 10 ना रखके यहां पे मैं 8 8 रखूंगी यहां 5 5 रखूंगे यहां पे 8 रखूंगी और 6 और 6 आर मोल के रखूंगी ठीक है क्योंकि एक एक जो अगर इधर एक्ट्रा है आप अगर इधर को बैक रखना चाहो तो ऐसे इसके उपर पट्टी रख्षी जाएगी और हम डोरे भी बाझ सकते हैं ठीक है तो यहां पे मैं 5 बनाओंगी वन हमारी यह हो गई चैन और यह 1 क्रोश्या और यह 2 खो गया तो यह 3 हो गई और यह 4 हो गई और नेक्स्ट यह हमारा 5 हो गई तो यह देखे यह फाइब हो गए अब यहां पे 6 चैन काउंट करके 7 में हमें डबल क्रोश्य बनाना है इस तरह से यह देखिए यह हो गया अब यहां पर 8 बनाने हैं तो उसके लिए एक पहले ही बन चुका है वन हो गया और यह टू 2, 3, 4, 5, 6, 7 और लास्ट, 8 एक हो गया फिर से हम 6 काउंट करेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 में हम 7 चैन में इस तरह से डबल क्रोश्य बना लेंगे यह देखो हो गया अब 5 बनेंगे तो इसको यह 1 हो गया और यह 2, 3, 4 और यह लास्ट यह हो गया हमारा 5 तो यह देखो इस तरह से हमारी चौली बनेगी यह हमारी इसके उपर चड़ जाएगी तो यह बनदेगी तो हम इसको ऊपर इसके उपर और यहाँ पे अब मैं half double crochet से बनाऊंगी यह वाली row और इसको यहाँ पे हम joint भी कर सकते हो अगर आपको joint करना है तो इस तरह से joint कर सकते हो और फिर आप बना सकते हो ठीक है ना लेकिन इसको मैं open बनाऊंगी यह देखो ऐसे ही रखेंगे one two two हो गया और यहीं पे एक बार और बनाएंगे half double crochet एक हो गया और next में एक बार उससे next में एक बार उससे next में एक बार यह हमें सभी में एक एक बार बनाना है अब देखो यह arm hole आ गया यहाँ पे और arm hole की जो यह chain है यहाँ पे हम एक बार बनाएंगे हाफ डबल क्रोशिय बना रहे हैं यानि कि तीन को एक ही बार में निकाल रहे हैं तो चल यह कर लेती हूं इस राउंड को भी कम्प्लीट तो देखे फ्रेंट्स इस तरह से यह राउंड भी हो गया है हमारा कम्प्लीट यह देखे और यह जो है एक रखोंगे और यह हम बैक रखेंगे तो इसके उपर ऐसे करके फिर ऐसे रेडी है यह देखो ऐसे हमारी चोली रेडी है अब हम इसका घेर बनाएंगे तो यहां पे मैं पहले लगाँगे वाइट कलर यहां पे अब हम वाइट कलर लगाएंगे और इसको ऐसे दबा लेंगे एक्स्ट्रा को तो यह देखो चैन बनाई यह दो हो गई तीन और एक बार और हम यहां पर बनाएंगे डबल क्रोशिया तो यह देखे दो डबल क्रोशिया हो गया फिर एक चैन बनाएंगे और एक यहां पर स्किप करेंगे और फिर next chain में हम double crochet बनाएंगे ये देखो एक बनाया और एक बार फिर मैं यहीं पर बनाऊंगे तो ये हमारे दो double crochet हो गए और देखो इसको हम साथ में दबात दिया है मैंने यहाँ पर तो फिर से एक chain बनाएंगे और एक chain यहाँ पर नीचे skip करेंगे और दूसरी में हम यहाँ पर double crochet बनाएंगे तो दो बार बनाएंगे हम double crochet ये देखो फिर एक chain बनाएंगे और एक chain नीचे से skip करेंगे और next chain में हम work करेंगे अपना और यहाँ पर हम दो बार double crochet बनाएंगे तो देखो हम क्या कर रहे हैं सबसे पहले मैंने यहां पर white color को joint किया उसके बाद 3 chain बनाई और फिर एक double crochet बनाया यहीं पर 2 double crochet एक ही chain के अंदर बनाए फिर एक chain बनाई और नीचे से एक chain skip करके next chain में फिर से मैंने 2 बार double crochet बनाया फिर एक चैन बनाई और नीचे से एक चैन स्किप की नेक्स्ट चैन में फिर से मैंने दो बार डबल क्रोशिया बनाया है फिर एक चैन फिर दो डबल क्रोशिया एक चैन बनाएंगे एक स्किप करेंगे एक चैन बनाएंगे एक स्किप करके दो डबल क्रोशिया बनाते हुए और इस तरह से हम अपने राउंड को complete कर लेंगे तो देखे friends यह round हो गया हमारा complete बना दिये मैंने एक के अंदर दो डबल क्रोशिया एक चैन और दो डबल क्रोशिया फिर देखो क्या करेंगे मैंने एक चैन ली वक को टॉइन किया और यहां बीच वाले में बीच वाले में मै तो देखे हैं कि असल्द दो हम से अंदसावा हम फिर से एक डबल क्रोशिया बनाया दो हो गए एक बार और पिर seconds क्रोशिया ही को कर दो डब डबल क्रोशिया भी कोला मैंने एक तू सादों बीच ऑफिर से एक ऐच यहां यहां दो के बीच में नंस्ट वाले में helped क्रक्या क तो देखो हम second round में मैंने क्या किया पहले एक chain ली और बीच में slip stitch कर दिया और दो के बीच में मैंने 4 double crochet बना दिये फिर एक chain यहाँ पे लेते तो यहाँ पे भी मैंने एक chain ले ली और फिर से दो के बीच में 4 double crochet बना दिये अब फिर से मैं यहां पर एक चैन लेऊंगी यह देखो एक चैन बनाई और यह दो डबल क्रोशिया है तो इनके बीच में हमें चार डबल क्रोशिया बनाने है और इसी तरह से हमें सैकिन्ड राउंड को कम्पलीट करना है यह हमारे घेर का सैकिन्ड राउंड है क्योंकि यहां वाइट से हमने घेरा स्टाइट किया है तो देखो चार बना दिये फिर से मैंने डबल क्रोशिया और एक चैन बनाएंगे और फिर से यहां पर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे इसी तरह से सभी में हो गया है और मैंने सभी में 4 double crochet बनाई इई हैं यहाँ पे white color में आप मुझे red color लगाना है यह देखे red color इस तरह से लगा सबस्तिछ करना है फिर यहाँ hole में hole में slip stitch करना है और उसके बाद अब फिर से हमें यहां पर चैन बनानी है तो यह हमारा third round है यह देखिए one two three तो three मैंने चैन बनाई अब हम चार के बीच में आ गए है दो हमारे इधर है और दो इधर है तो चार बनाए थे अब हमें छे बनाने है यह देखो एक three के chain हो गई इसको double crochet count करेंगे और एक यह double crochet मैंने बना दिया तो दो हो गए next three हो गए four five और यह six तो देखो six double crochet मैंने बना दिये फिर से एक chain और यहां पर अब next में जो मैंने चार double crochet बना रखा है उनके center में लेना है और इस तरह से double crochet बनाना है यहां पर भी मुझे छे double crochet बनाना है तो देखिए हम गेरा कैसे बना रहे है सबसे पहले अभी दिखाती हूं मैं ज्यादा time नहीं लोंगी तो देखो समझा देते हूं सबसे पहले हमने दो double crochet बनाए थे यह देखो वाइट के दो बनाए थे एक ही में और एक चैन बनाए थे दो double crochet एक चैन दो double crochet एक चैन फिर हमने दो के बीच में से लिए और यहां पर चार double crochet बनाए चार double crochet एक चैन चार double crochet एक चैन अब मैं क्या कर रही हूं फिर चार के बीच में से लेना है हमें और यहां पर छे double crochet बनाने हैं तो यहां मैंने छे डबल क्रोशिया बनाए फिर एक चैन बनाए फिर सेंटर में यहाँ पे चार के बीच में लाकर छे डबल क्रोशिया बनाए फिर एक चैन बनाँगी फिर इसके बीच में छे डबल क्रोशिया बनाँगी फिर एक चैन फिर छे डबल क्रोशिया तो इस तरह से हम third round करतेंगे complete और fourth round में फिर हमें six की जगह पर eight करना है यहां पर six की जगह हमें eight करना है और यह जो एक chain है यह हमारी चलती आ रही है और इसको भी हमें ऐसे ही करना है यहां कि eight double crochet, एक chain, eight double crochet, एक chain, eight double crochet, एक chain इस तरह से करके fourth round को complete करना है तो चलिए मैं कर लेते हूं complete fourth round भी और third round भी फिर दिखाऊंगे आपको तो देखे फ्रेंट्स यहां मैंने fourth round भी complete कर दिया देखे पहले दो बनाए फिर चार बनाए यहां पर यह देखे दो यह है और दो यह फिर मैंने यहां पर छे बनाए और यहां पर मैंने आठ बनाए यह देखो 1, 2, 3, 4 4 बनाकर मैंने यहाँ पे 2 चैन बनाई है बीच में देखो इन में मैंने कहीं पे चैन नहीं बनाई थी बीच में लेकिन यहाँ पे मैंने चैन बनाई है फिर यह एक वाली चैन है और यह 4 बनाकर 2 चैन फिर से 4 फोर बनाई फिर दो चैन बनाई और फिर से मैंने फोर डबल करूशय बनाई इस lay mother इस तरह से मैंने फ़ूर्ट राउंड को कुप्लेट किया यह पता है मैंने क्यों बनाई है क्योंकि यह हमारा डेजाइन है जो इस तरह से आ रहा है जिक जैक में तो इसको जिक जैक बनाने के लिए यह मैंने यहाँ पर दो चैन बनाई है जिससे कि यह जो है चोच सी इसके निकल जाए ठीक है तो उसके लिए मैंने यह दो चैन बनाई है और इस तरह से हमारी ड्रेस जो है कमप्लेट हो गई है यह देखिए और यहां मैंने डोरी भी डाल दिया है इसको फ्रेंट में रखो यह वो आपकी इच्छा है और इसको फ्रेंट में रखो आपकी इच्छा है कि इधर से भी आप इसको फ्रेंट रख सकते हो तो मैं इधर से रखूंगी और पीछे से हम डोरी डाल देंगे तो देखिए कुछ ही इस तरह से हमारी ड्रेस बन कर आई है अगर आपको ड्रेस पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना शेर करना फ्रेंड्स के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना बेल आइकन को प्रेस करके ओल के बटन पर क्लिक कर लेना और देखो फ्रेंड्स अगर आपको इसको पर डेकोरेशन करना चाहो तो और कुछ भी ना करो जश्ट यहां पर एक बटन लगा लो अच्छा सा तो उससे भी यह ड्रेस जो है बहुत ज़्यादा प्यारी लगेगी तो ठीक है ड्रेस हो गई है हमारी कंप्लीट थैंक यू